नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो दोस्तों, मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि इस कैरेक्टर को हमने कैसे क्रिएट किए हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा ये जो कैरेक्टर वॉक कर रही है इस टाइप का Animation कैसे किया जाता है, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan. तो आप देख सकते हैं इस पर मैं जो है कहानी लगाता हूँ। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ जाके देखिए और इसको सब्सक्राइब भी करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो पे वापस आते हैं। तो दोस्तों हमारे पास ये एक कैरेक्टर हमने पीछे बनाए थे और इस पे मैं ऑलरेडी Animation करके दिखा चुका हूँ, आप देख सकते हैं। और हम आज की इस वीडियो में इसको हम Animation करके दिखाएंगे और इसके साड़ी का भी कुछ Animation करेंगे। तो हम क्या करते हैं, इसके अंदर जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे Animation नहीं लगा हुआ है और एक लेयर बाय लेयर क्रिएट किया गया है और इसको हम जो है प्रॉपर वे में Animation करके दिखाएंगे। तो हमें क्या करना है, हम चालीस तीस फ्रेम तक इसको Animation करेंगे। तो हम पहले फ्रेम पे कुछ इसके जो है Animation क्रिएट कर लेते हैं जिस टाइप से हमें फर्स्ट फ्रेम पे रखना है। तो हम फर्स्ट फ्रेम पे क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा हम इसको आगे की ओर करते हैं इस टाइप से। जो पैर ये आगे फैलाए तो इसका जो साड़ी है वो भी आगे की ओर हो जाए, मतलब यहाँ पे इस टाइप से। और इसको मैं रखता हूँ इस टाइप से, इसको मैं थोड़ा सा और आगे की ओर कर देता हूँ इस टाइप से। जो है जब पैर आगे करे तो इस टाइप से हो जाए। और इसके हाथ को मैं थोड़ा सा और आगे कर देता हूँ, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ जिससे हाथ मेरा दिख जाए। इस टाइप से सेलेक्ट किए तीनों लेयर को और इसका जो पॉइंटर है हम यहाँ रखते हैं और इसको मैं कर देता हूँ आगे की ओर और, इसको मैं थोड़ा सा और पीछे की ओर कर देता हूँ इस टाइप से। मैं इसको ऑन कर देता हूँ इस टाइप से। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसके जो पल्लू है इसको भी मैं थोड़ा सा पीछे की ओर कर देता हूँ इस टाइप से। इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे 30 फ्रेम तक हम इसको Animation करेंगे। तो यहाँ पे एक फ्रेम क्रिएट करता हूँ एफ सिक्स प्रेस करके और यहाँ पे 30 फ्रेम पे और फर्स्ट फ्रेम दोनों हमारा सेम रहेगा। और हम बीच में एक फ्रेम क्रिएट करते हैं यहाँ पे 15 फ्रेम पे। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो ये अपोजिट करेंगे, ये हाथ अगर आगे है तो इसको पीछे करेंगे और ये हाथ अगर पीछे है तो इसको हम आगे करेंगे। तो हम क्या करते हैं, तो इस हाथ को हम पहले सेलेक्ट करते हैं और इसका पॉइंटर हम यहाँ रखते हैं और इसको हम कर देते हैं आगे की ओर इस टाइप से।
और इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ इस टाइप से, ठीक है। आप देख सकते हैं इस टाइप से। और इसी टाइप से हम इसको थोड़ा सा हाइड कर देते हैं, जो हाथ हमारा दिखे पीछे का। इस हाथ को हम क्या करेंगे, पीछे की ओर करते हैं। इस टाइप से हमने इसको पीछे की ओर कर दिए, इतना पीछे करते हैं। और फिर से मैं इसको ऑन कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे, ये पैर हमारा पीछे था तो हम इसको करेंगे आगे और इसको रोटेट कर देते हैं कुछ इस टाइप से। और इसको पैर को पीछे वाले को हम करेंगे आगे वाले को करेंगे पीछे कुछ इस टाइप से यहाँ पर। और हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें हम Animation लगाएंगे। Animation किस टाइप से लगाएंगे, तो ये पैर हमारा पीछे हुआ था, हम इसको थोड़ा सा इसको इस तरफ करेंगे और मैं इसको थोड़ा सा यहाँ कर देता हूँ यहाँ पर। इसको भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ा देता हूँ इस टाइप से, और इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। इस टाइप से हमारा इसमें Animation हो गया है। अब हम क्या करते हैं, इस पल्लू को मैं थोड़ा सा अंदर की ओर लेता हूँ यहाँ पर इस टाइप से, और यहाँ से मैं इसको भी थोड़ा सा इसमें सटा देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा आगे की ओर यहाँ पे करते हैं, और जो सेम फ्रेम है यहाँ पे भी मैं इसको आगे की ओर कर देता हूँ यहाँ पर। इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है इस टाइप का Animation इसमें आ गया है। हम इसके क्या करते हैं, यहाँ से राइट बटन क्लिक करते हैं सेलेक्ट करके, और क्लासिक ट्विन यहाँ पे कर देते हैं। आप देख सकते हैं इस टाइप से इसमें Animation आ गया है। और इसमें सेम Animation इसमें भी रखेंगे तो इसको हम यहाँ पे रखते हैं इस टाइप से। अब मैं एक क्या करता हूँ, यहाँ पे फ्रेम क्रिएट करते हैं और एक फ्रेम मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ। इस फ्रेम पे क्या करेंगे हम, जो आगे वाले पैर हैं उसको हम उठा के इस टाइप से हम रोटेट करेंगे यहाँ पर इस टाइप से। तो जैसे लगेगा ये पैर उठा के यहाँ पे रख रही है। इसी टाइप से यहाँ पे जब आता है तो हम पीछे वाले पैर को रखेंगे इस टाइप से और इसको हम रखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर। अब देखिए इस टाइप से पैर जो है उठा के ये रख रही है।
और हम क्या करेंगे, यहाँ पे जब आता है तो इसको हम थोड़ा सा नीचे की ओर करेंगे और सेम यहाँ पे भी हम करेंगे और सेम यहाँ पे भी करेंगे। और उसके बाद हम देखते हैं कंट्रोल इंटर प्रेस करके आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से जो है इसका Animation क्रिएट हो गया। और यहाँ पे देख सकते हैं इसके सारी भी Animation हो रहे हैं और इसमें जो है पूरा रुका हुआ साड़ी है। तो इस टाइप से कोई भी कैरेक्टर जो आप जो है वोमेन का बनाते हैं तो उसको आप Animation करा सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.